Hello students, welcome back. तो जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हम लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं जो कि सैंपल क्वेश्चंस है, आईसीएआई ने अपने वेबसाइट पर अपलोड किए हैं और आपका ट्वेंटी नाइन्थ को एग्जामिनेशन है और जितने भी स्टूडेंट्स ने level 1 को क्वालिफाई कर लिया है, सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस। और ये हम एनालिसिस इसलिए कर रहे हैं सो that आपको कुछ ना कुछ, अ, उन क्वेश्चंस को रटना ना पड़े और थोड़ा सा समझ में आपको उस हिसाब से आ जाना चाहिए, ठीक है। आपको मैं पहले ही बता दूं, ये क्वेश्चंस इंडिकेटिव हैं, मतलब एक तरीके से एग्जांपल्स दे रखे हैं कि इस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं, यही क्वेश्चन आपके क्विज में आएँगे ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। और बाकी आप, आपके जो भी क्वेश्चंस आ सकते हैं उससे सिमिलर कुछ हो सकते हैं, आपको एक पैरामीटर पता चल जाता है। और कितने हम इसमें से अकाउंटेंसी करेंगे, बिजनेस स्टडीज़ करेंगे, तो ये सारी चीज़ चीज़ें हैं वो इसमें हम सॉल्व करके चलेंगे। तो सबसे पहले अकाउंटेंसी से शुरुआत कर लेते हैं। अ, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ आप कॉपी पेन ले लीजिएगा और उसी के हिसाब से अगर कुछ आपको लगता है तो उसको साथ-साथ नोट डाउन भी करते रहिएगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन से चलते हैं। Accounting does not show the realisable value of business, it is an, ये क्या है, लिमिटेशन है, एडवांटेज है। मतलब जब, बिकॉज क्या होता है अकाउंटिंग में हम क्या करते हैं, हिस्टोरिकल कॉस्ट के बेसिस पर अपनी अकाउंटिंग करते हैं, तो वो रियलाइजेबल वैल्यू नहीं बताता बिजनेस का, तो वो क्या है एक तरीके से लिमिटेशन है अकाउंटिंग की, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से हमारे को क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए चलना, बिकॉज आपके पास इसके आंसर्स नहीं है तो कहीं ना कहीं आपको एक गाइडेंस की, सपोर्ट की जरूरत है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता था कि, और मेरे को स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट भी करी कि सर प्लीज़ आप कुछ सैंपल क्वेश्चंस का भी अगर आप बता, बना सकते हैं तो इट्स वेरी यूजफुल। तो मतलब मुझे लगा तो ठीक है, मैं, मैंने कहा चलिए हम इसमें अगर प्रोवाइड कर सकते हैं तो, अ, नाइन टेंथ का तो अवेलेबल हो गया है, इलेवन ट्वेल्थ और graduation का धीरे धीरे आपके पास पहुंच जाएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अ, जो भी है आपके, अगर कोई जूनियर है तो उनके साथ भी वीडियो को शेयर कर सकते हैं, सो that हमारे को भी इस तरीके का मोटिवेशन मिलता रहे। अब सेकंड बात कर लेते हैं कैपिटल। कैपिटल क्या है? अ, देखिए कैपिटल बेसिकली क्या होता है, अगर आप जैसे, अ, मैं अगर, अ, कैपिटल की हम बात करते हैं तो जैसे बिजनेस होता है, बिजनेस में जो ओनर पैसा लगाता है अपना, उसको हम क्या बोलते हैं एक तरीके से इंटरनल कैपिटल। और अगर कोई बिजनेस में हम लोन, अ, जैसे मान लीजिए बैंक से लोन ले रहे हैं, तो वो क्या हो गया एक तरीके से एक्सटर्नल चीज हो गई। तो अगर हम इसके देखकर बात करें तो इंटरनल भी हो सकता है, एक्सटर्नल भी हो सकता है, it's depend upon the case. तो आप इसमें, अ, ए भी चूज कर सकते हैं और सी, सी भी कर सकते हैं, बट इसमें मेरे हिसाब से सी हो जाना चाहिए क्योंकि कुछ ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि वो इंटरनल भी हो सकती है और एक्सटर्नल भी हो सकती है। बट, अ, अगर आप प्रोप्राइटरशिप या उसके कंसर्न में चलते हैं तो इट्स इंटरनल लायबिलिटी। ओके, चलिए, According to which of the following accounting concepts, even the proprietor of a business is treated as a creditor to the extent of his capital. क्या बोल रहा है कि देखिए अकाउंटिंग में हमारे पास बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा accrual concept, going concept, dual dual concept, cost concept, business entity concept, money measurement concept. तो ठीक है ना, तीन चार के तो आपको यही नाम दे रखे हैं। तो बेसिकली अब क्या बोलता है कि जब प्रोपराइटर भी क्या करता है, उसको भी एक तरीके से आप, क्योंकि प्रोपराइटर ने क्या करा, अपने बिजनेस में पैसा लगाया, तो उसको एक तरीके से भाई, अ, अब जो बिजनेस है वो तो देगा ना पैसा, क्योंकि वो पैसा लगाया है, तो एक तरीके से वो किस कॉन्सेप्ट के बेसिस पर चलता है, वो बिजनेस एंटिटी के कॉन्सेप्ट के बेसिस पर माना जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, हमने तीन क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन तक हो गया था हमारा। Under the cash basis of accounting expenses are recorded. जो भी हमारा कैश बेसिस ऑफ, अ, अकाउंटिंग है उसमें हम जो भी, अ, एक्सपेंस रिकॉर्ड करते हैं वो कब रिकॉर्ड करते हैं, on the basis of payment. जब हम उस, अ, पेमेंट कर देते हैं तो हम उसकी रिकॉर्डिंग साथ-साथ कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number five, bank account क्या है आपका? Bank account is an personal account. ठीक है, जिसमें अगर मुझे कुछ लगेगा एक्सप्लेनेशन करना है मैं उसमें आपको एक्सप्लेन कर दूँगा, नहीं तो हम एज अ आगे चल सकते हैं। और प्लीज मैं रिक्वेस्ट करूँगा हर एक स्टूडेंट से, जिसको भी अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है प्लीज आप कमेंट कर दीजिएगा, या अगर आपका रिस्पॉन्स भी अच्छा आता है तो मैं कोशिश करूँगा कुछ एडिशनल क्वेश्चंस भी आपके बिफोर, अ, एग्जामिनेशंस लेकर आ जाऊँ। ठीक है, चलिए कैश मेमो, कैश मेमो, अ, मैं अभी बताता हूँ क्या है। Cash memo is prepared when goods are sold. Cash memo क्या होता है? कैश मेमो एक तरीके का बिजनेस वाउचर है आपका, ठीक है। और ये कब इशू होता है? जब गुड्स सोल्ड होते हैं ऑन अ कैश बेसिस। ठीक है, आपने देखो नाम भी लिख रखा है, कैश ही मेमो है। ठीक है, चलिए सेवंथ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेवंथ क्वेश्चन क्या बोलता है? जर्नल। जर्नल क्या है एक तरीके से आपकी? Journal is a book of a primary entry, या फिर आप इसको ओरिजिनल एंट्री भी बोल सकते हैं। ठीक है ना। एट्थ क्वेश्चन है, अ, मुझे नहीं पता, शायद अगर आपने पूरा इलेवेंथ क्लास को ढंग से अगर आपने सीरियसली पढ़ा भी होगा तो भी आपको ये सारी चीज़ें काफ़ी फेमिलराइज हो रहे होंगे आप। ठीक है ना, आपको ये बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा होगा कि सारे बिल्कुल नए हैं। हाँ, जो स्टूडेंट्स बिल्कुल, अ, देखते हैं, नया नया जो करते हैं, उनके लिए ये थोड़ा सा नया हो सकता है। एरर ऑफ ओमिशन, अब देखिए दो तरीके के आपने एरर पढ़े होंगे, एरर ऑफ ओमिशन और एरर ऑफ कमीशन। ठीक है ना, तो अब इसमें बोलता है कि एरर ऑफ ओमिशन मतलब आपने वो एंट्री रिकॉर्ड ही नहीं करी, तो अगर रिकॉर्ड ही नहीं करी तो जो ट्रायल बैलेंस है वो करेक्ट हो जाता है, बट जो एरर ऑफ कमीशन होता है उसमें आपका ट्रायल बैलेंस एग्री भी कर सकता है और नहीं भी। ठीक है ना। चलिए, invoice is a source voucher for seller of goods, मतलब अगर, अ, सेल, अगर आप जैसे आप सेलर हैं मान लीजिए, तो, अ, अब इसमें मेरे हिसाब से क्रेडिट सेल होना चाहिए, बिकॉज जैसे ही आप सेलर हैं और, और सोर्स वाउचर की बात कर रहे हैं तो इनवॉइस इशू हो रहा है तो वो क्रेडिट सेल पर हो रहा है।
Bill receivable book is a part of, अब इसमें थोड़ा सा एक कैच है क्योंकि मतलब मेरे हिसाब से बिल रिसीवेबल की जो बुक होती है वो एक तरीके की सब्सिडरी बुक होती है, ठीक है ना, तो वो इसमें से किसी में फॉल नहीं कर रही मेरे हिसाब से, तो इस क्वेश्चन को एक बार के लिए हम रिव्यू में छोड़ सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि हर किसी का एक आंसर अवेलेबल हो जाए हमारे पास। अ, अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। अ, अ, अब हम थोड़ा सा एक बार बिजनेस स्टडीज के कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, ठीक है ना, और बाकी अगर आपको लगेगा तो फिर जो टॉपिक्स रह जाते हैं उनके ऊपर दोबारा से एक बार को, अ, डिस्कशन कर लिया जाएगा, ठीक है, वो आप लोगों के रिस्पॉन्स पर डिपेंड करता है। तो बिजनेस स्टडीज के क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। अ, तो सबसे पहला क्वेश्चन है which of the following is not applicable in the life insurance contract, ठीक है ना। तो, अ, कहता है नॉट एप्लीकेबल। देखिए क्वेश्चन हमारे को पढ़ना पड़ेगा, वो बोलता है लाइफ इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट क्या-क्या चीजें होती हैं, जैसे life insurance contract conditional, conditional contract होता है, यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो इसका मतलब क्या होता है, it is not a indemnify contract, ठीक है ना, बिकॉज, अ, वो एग्री करता है टू पे, ना कि इंडेमनीफाई करने के लिए। Which of the following can ensure effective ethic program in a business enterprise? Ethic program, uh, कौन सी चीज इंश्योर करेगा? Publication of code, involvement of employees, establishment of compliance mechanism, ठीक है। तो मेरे हिसाब से इसमें क्या आंसर होना चाहिए आपका, ऑल ऑफ देम। जैसे कोड ऑफ कंडक्ट होता है, अगर आप सारे एम्प्लॉइज को इन्वॉल्व करते हैं, कंप्लाइंस मैकेनिज्म है, तो कहीं ना कहीं आपका एथिकल प्रोग्राम हो जाता है। इक्विटी शेयर होल्डर्स क्या होते हैं? Equity share holders are the owners of the company. ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। Star Limited opened a new branch in Kochi, ठीक है। Which of the following organisation objective is being fulfilled? मतलब एक स्टार लिमिटेड है जिसने एक नई ब्रांच खोली है कोची में, तो कह रहा है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो रहा है, प्रॉफिट, ग्रोथ, सर्वाइवल या none of this. This is the growth objective, ठीक है ना। Who issues certificate of registration in a partnership firm? तो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स जो होता है वो पार्टनरशिप फर्म को रजिस्ट्रेशन इशू करता है। क्वालिफिकेशन शेयर, क्वालिफिकेशन शेयर्स, अ, वो शेयर्स होते हैं कि भाई, अ, जो कि मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स होते हैं नीड टू बी सब्सक्राइब, ठीक है ना। आई थिंक अब ये इस तरीके का कोई कंसेप्ट नहीं है, बट क्वेश्चंस हैं तो इसलिए हमारे को थोड़ा सा उसकी तरफ से ध्यान देना पड़ेगा। ये कौन सब्सक्राइब करता है? डायरेक्टर्स सब्सक्राइब करते हैं। In case of life insurance, insurable interest must exist, exist at the time of, जब भी लाइफ इंश्योरेंस होता है, और तो ये इंश्योरेबल इंटरेस्ट कब होना चाहिए? बोथ ए एंड बी, जब आप पॉलिसी ले रहे होते हैं और at the time of maturity also, ठीक है। अ, मुझे नहीं लगता शायद हम थोड़ा फास्ट चल रहे होंगे, बट आपको इसी तरीके से देखिए, अ, हमारे पास टाइम का बहुत बड़ा कांस्टेंट रहेगा वहां पर भी, तो कोशिश करिएगा आप, अ, प्रैक्टिस करिए धीरे धीरे, जहां भी अगर आपको क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं। ये मुझे कुछ क्वेश्चंस, अ, आईसीएआई के वेबसाइट पर अवेलेबल थे, तो मुझे लगा शायद मुझे आपको लोगों को ये एक बार बना देना चाहिए। और ट्वेंटी नाइन्थ को आपका एग्जाम भी है होप सो, और आप अपना result जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। और जिसको भी ये वीडियो यूजफुल लगती है प्लीज़ लाइक करिएगा, ठीक है, हमारे लिए मोटिवेशन मिलता है। और बाकी इसी से रिलेटेड आपको कंटेंट और भी मिल जाएगा। एटीएम फैसिलिटी, ये देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन था, ये रिपीट क्वेश्चन हुआ है। ये आई थिंक मैंने नाइन्थ और टेंथ की जो सीरीज बना रखी है उसी में भी ये क्वेश्चन दे रखा है, तो रिपीट हुआ है ये कहीं ना कहीं question. B to C commerce के लिए इसमें आप ऑप्शन को टिक कर सकते हैं, ठीक है। उसमें मैंने रीजन आपको बताया हुआ है। Which of the following is the limitation of equity shares. Limitations क्या होती है कि देखिए इक्विटी शेयर्स को देना परमानेंट नहीं होता, इसे आप हटा सकते हैं। चार्ज क्रिएट नहीं होता और रीपेमेंट की ऑब्लिगेशन नहीं होती। बस हाँ ये हो सकता है डेंजर हो सकता है किसका, ओवर कैपिटलाइजेशन का, ठीक है ना। मतलब कि भाई आपको जरूरत भी नहीं थी तब भी आपने कैपिटल रेस कर ली, इस तरीके की बातें हो सकती हैं। अच्छा, विच इंस्ट्रूमेंट सेव्स टैक्स, तो सिंपल सी बात है डिबेंचर्स। क्यों? क्योंकि डिबेंचर्स में इंटरेस्ट देना पड़ता है और जैसी ऑर्गेनाइजेशन इंटरेस्ट पे करती है उसको टैक्स इसमें बच जाता है, ठीक है। चलिए आई थिंक हमने ये वाला कर लिया है, हाँ ठीक है। सो स्टूडेंट्स हमने आई थिंक ये सारी क्वेश्चंस इसमें कवर कर लिए हैं आपके, ठीक है ना। अकाउंटेंसी का और बिजनेस स्टडीज़ का जो एरिया मेरे फोर्टे के हैं, ठीक है ना, वो हमने कवर कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको इसमें से जो भी ये चारों कैटेगरीज दे रखी है, कम से कम आपको एक एक बार इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लेना है। और कोशिश कीजिए अगर आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए तो प्रिंट आउट निकाल लीजिए और उसके साथ आप इसको ध्यान से पढ़िए। और किसी क्वेश्चन में या किसी में कुछ इशू है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और प्लीज़ अच्छा लगता है आपको वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ आप शेयर करिए, जिससे कि हो सकता है कि अगर आपने कोई डाउट नहीं पूछा और आपके फ्रेंड ने डाउट पूछा तो कहीं ना कहीं आपको भी उस चीज़ में हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। So with this thank you so much and all the best. और आपका ट्वेंटी नाइन्थ को एग्जामिनेशन है जो भी है वो अच्छे से जाए और उसके बाद आप result जरूर शेयर करिएगा। Thank you so much.